माई लॉड इम्यानुवल भारत से ही हुई है खुगलों ने काई सालों तर उल्पे राज किया उन्होंने उनका खाजाना ज़रूर डाल लेकिन उनकी तहजीद नहीं लोग पाए उनकी दागत वेदों, शिक्षा और सभेदा में है वो दागत चीन लो, फिर भारत को लूटना असान हो जाएगा पूट डालो और राजकरो की नेती से अंग्रेजों ने भारत की शासर जवस्ता तहस नहस कर दी है और तरफ खलबली है कुछ राजा और पालेगार आजादी के लिए बिटिश के खलाब आंदोलन छेड़ चुके है हम जानते हैं कि पहला स्वतंतरतासंगरांग अठारेजो सवतंतावन का सैनिक प्रोव था जिसमें जहांसी की रानी लक्षमी बाई में बहुत बड़ी बुमिकाने बाई पॉयर माहरानी जहांसी के नेत रिद्व में स्वतंतरता की ये लड़ाई शिरू हुए तीन महीने हुगए बीस हजार योधा हमारे साथ मैदान में उतरें और अब सिर्फ हम सो योधा ही बचें कल अगर हम रणु पूमे में उतरें तो फिर हम सो भी नहीं बचेंगे ये सोतंतरतासंगराम हमने शुरू किया था और हम ही इसे खतम करेंगे हुआ है हुआ है हुआ है हुआ है है हुआ है है योधा का सरकण भी जाय तब ही हाथ से तर्वार मेहीं चूटनी चाहिए युद में प्राण देने वाला शिव के समार है सिरापती इस लडाई को रोकने का हक आपको किस ने दिया इस महासंगराद को ना तो मैंने शुरू किया और नहीं आप लोगों ने आप लोग लड़ने से डर रहे हैं क्योंकि सिर्फ सो बचे हैं इस युद का पहला विकुल दस साल पहले भूंदे वाला था एक अकेडावीर इस प्रिटिश सामराज की जड़े हिला देने वाला योधा एक ही था बेटा हुआ है लेकिन मरा हुआ उसका जन्म ही एक महा युद्ध था और उस युद्ध में वो मृत्य को मार के वीजई हुआ वो मृत्य को हरा कर पैदा हुआ है अब मृत्य उसे छूबी नहीं सकती वो एक योगी था एक महा युद्ध था स्वातंद्र की पहली आलख जगाने वाला रेनारु का सूरिया नोसम के पालेगार जैरामी रेड्डी ने अपनी दोनो बेटियां उयालावाडा के पालेगार मला रेड्डी से भ्याही थी बड़ी बेटि ने दो कुत्रों को जन दिया और छोटी ने एक को जिसने सिर्फ छे बरस की उम्र में दिखा दिया कि वो कोई साधरन बालक नहीं है उन दिनों सीमा में भीशन अकाल पड़ा था वर्षा के लिए यग्य करना था यग्यम में मज्जारी के कि सीवन शच को जगनात परवत पे दीप्रजवलित करना था इस विधान के लिए नर्सिमा रेड्डी को चुना गया हर कार्तिक पुर्णी मा को नर्सिमा रेड्डी के हाथो दीप्रजवलन किया जाता आसपास के सैक्णों गाओं के लोगों का मानना था कि ये दिया एक उजवल भविश्य का संकेत है नरसिम्मा रेड़ी को उनके नाना ने गोद ले लिया क्योंकि उनके पास नोस्तम के लिए का उत्तराधिकारी नहीं था नाना, बलो आप जानते हो वरफ क्यों मारे गए? यह बेटिश राज है बेटा जो उनसे सवाल पुछता है, उनके खिलाफ जाता है उसे माल दिया जाता है आप तो बालेगार हैं ना, आप कुछ नहीं कर सकते हैं हम नाम के बालेगार हैं यह अग्रेज हमारे देश में खुशा है हमारे अधिकार चीन लिए और हमारी जंता को लूटने लगे अपनी बंदोगों से तरा कर हमारे संता हत्याने के लिए वो हमारे आगे पैसे फेगने लगे मुठी भर जिसके आमें आदत पढ़ गई और तब से हम जिन्दा लाश बन गए हैं लाशों की तरह जीने से तो अच्छा है हम वित्रोई की तरह मर जाए नाना सुना है आपने पूरे देश का ब्रहमन किया है क्या सारी देश में गोरे लोग हमारे लोगों को इसी तरह मार रहे हैं तो हमें भी उन्हें मार देना चाहिए ना दरसिमा आवश तो मुझे आशिरवाद दीजी बिटा मै मारूगा उनको तो अकेले कितने इंग्रेस को मार होगे 10 को तो कदम करी सकता हूँ अजारों की सेना है उनकी वो मार देंगे तुमे तो मर जाओँगा मारना मरना महत्प नहीं मत वह जीत जीत के लिए तुमें युद्ध करना होगा युद्ध करने के लिए तुम्हारे लोगों का साथ अवश्यक है, उनका साथ तभी मिलेगा जब तुम, वही अगनी उनके अंदर जला पाओगे जो तुम्हारे हिदय के अंदर, स्वैम्न, युद्ध मन्नाक. तुम्हारा शस्त्र ये नहीं, तुम्हारा शस्त है, ये. तुम्हारा शस्त्र ये, स्वैम्न, वग्विजय प्राप्त करना होगे. तब से पहले इस्ट इंडिया में ब्रिटिश कानून लागू किया जाए, जोटे इलाकों से शुरू करके, धीरे-धीरे समय के साथ, पूरे इंडिया में इसे पहला दिया जाए, मौजूदा टैस 300% बढ़ा दिया जाए. और इस तरह, ब्रिटिश सामराजय ने भारत पर कबजा कर दिया. वो बड़े अकसर, जिनका अकेला मकसर भारत को लूट ना था, उन्हें उंची कुर्सियों पर बिठा कर हमारी देश भेज दिया गया. शैतानों की सेना का नुमाइंदा कौकरेन दक्षिन भारत की तरफ बढ़ने लगा, जिसे भारतिया उपमाहा द्वीब की रीड की हड़ी कहा जाता है. लेकिन उसे वीर भूमीर रेनाडू के बारे में क्या पता था? वो कहां जानता था कि रेनाडू का सूर्य अंधकार की छादी चीर कर उदय हो चुका है. रेनाडू की धर्दी एकसट छोटे छोटे राजियों में बटी हुई है. इन राजियों के सामन पालेगार कहलाते हैं। ब्रेटिश इन पालेगारों से उनकी सक्ता और एक्ता दोनों छीन चुके हैं। लेकिन अवुकुराज्य के पालेगार अवुकुराजु, माईडुकुरु के पालेगार वीरा रेड़ी और कर्मुल के पापा खान उन 61 पालेगारों में से हैं जो आज भी स्वतंत्रशासन कर रहे हैं नर्सिमा रेड़ी ने इन सबको एक जुट करने के लिए एक महुत सबका आयोचन किया सुआमी, मेरा बेटा नर्सिमा अंग्रेजों के इच्छा के विरुथ ये महुत सोग कर रहा है, क्या वो सफल होगा? नर्सिमा रेड़ी को याम आद्मी नहीं है, वो प्रिथ्वी पर एक लक्ष्ले कर जिन्ना है एक हाथ में दन्वार और दूसरे हाथ में वेद के साथ उसका पानन हुआ है उसे अब कोई नहीं रोक सकतो ओंबच्र सत्व समय मनुपालया ओंबच्र सत्व तेनु प्रतिष्टिता इत्रोही में भवहा, शुतोष्यों में भवहा तुमारे निर्थ का भी समय हो रहा है, जल्दी डढ़ना गुरू हम् भाहा हो भगवाना क्या हुआ बिटी? स्वामी जी, अंदर कोई है? अच्छा, वो महुत्सों से पहले सरूबर में रहने वाले सन्युवेशों स्वामी की स्तूति करने की प्रथा है हाँ, लेकिन इतनी देर पानी में जल में सांस रूपने की विद्य जानने वाले एक महापुरुश है मज्जारी नरसिमा रेटी जी आज कई सालों बार तुम्हारे लाएवे वस्त्रों से भगवान का फिर श्रिंगार हो रहा है पापा खान यह हमारे भाई नरसिमा रेटी की महिमा है यह अंग्रेसों का बंद करवाया हुआ यह उन सब फिर से शुरू हो गया या अल्लाः इस जश्न को किसी की नजर ना लगे सब मिलकर दुआ करो मैं इसे होने नहीं दूँगा क्या उकराजो इस मेले की तैयारियां युद्ध स्थर पे हुई हैं कहां कहां से लोग मिला देखने आ रहे हैं होने नहीं दूँगा का क्या मतर्ब यह मेला कौन करवारा है नर्सी महरेडी इस मेले में योगतान हमारा भी है ना पर नाम नर्सी महरेडी का होगा अच्छा मुकाबला कौन जीतेगा नर्सी महरेडी और कौन और हम जीत चाहें तो तो भी सब नरसिम्हा रेड़ी की जैकार करेंगे कि उसने इतना निश्पक्ष मुकाबला करवाया यानि जीते कोई भी जैकार उसी क्यों होगी क्या ये सही होगा बसी रेड़ी तो नहीं जीतेगा अपने हाथ में को देखवा वो नशीने दवा बैलों को भागत करतेगे नरसिम्हा रेड़ी हो या फिर भगवान नरसिम्हा है क्यों नहीं हो ये मुकाबला कोई नहीं करवा सकता बुल्यू रेड़ी दवा और ज्यादा मिला दो ये मुकाबला क्या महुच्जव ही नहीं होना चाहिए लाक्ष्मी, सुनो तो, किसे दूनरी हो हो, साया हो, साया साया कर दो खाए जोर भागरें कोई में बचाव हुआ है भागरे हैं कोई बच्टाव प्लिए दू़ हमे दूप में पूल Wolf दो करना पैसी में लाओार आटार में व drowning लुग। लुग करे लादा प्रुब्धर बिक डिल शो टेजकिते हैं धिल्दानी करते हैं झाटे मुड़ड़ एक साथ चाहीं जड़ा हैं जिले एक भाएगज करके फरीज़ंगे हैं धिल बाएगा हैं ताने मिल्दानीं हैं प्रुब्स हरो वाह बदित फ़ allegedly क्ली देले को अ प्रुब्स पर भाएगा हमारे आदमी ने इसे दवा मिलाते देखा तो सच पता चला अरे जो हो गया सो हो गया कोई अन्होनी तो नहीं हुई ना भूल जाओ सब कुछ ठीक है अब कुराजू भी तो पालेगार ही है चलो छोड़ो अब जाओ सब यह उनकी खांदानी दुश्मनी है सब जाते हैं अम आशा खतम रुक जाओ यहाँ वो अकेला पालेगार नहीं है गुल मिलाकर हम 61 पालेगार हैं यहाँ पूरी की पूरी प्रजा भी मौजूद है यह उत्साव सब का है बसी रेटी राजा हो या प्रजा न्याय सब के लिए बराबर है सब जब क्यों है पिताजी न्याय की बात कर रहे हैं इन्हें क्षमा मांगने ही चाहिए आहां क्षमा तो मांगने ही चाहिए एक पालेगार क्षमा कैसे मांगेगा अपना सर काट दूँगा लेकिन शमा नहीं मांगोंगा अवकु राजू पापा खान माना के अवकु राजू ने अपराद किया है लेकिन ये पालेगार हैं सत्तर गाओं के ये तो सब जानते ही हैं के इने मुझसे नफरत है और यही नफरत इस अपराद का कारण भी है लेकिन ये अपनी प्रजा से प्रेम करते हैं और प्रजा पर इनके कई उपकार भी हैं तो उनकी खातिर इने हम शमा कर देते हैं नरसे मारे टी तुम मुझ में अच्छा या देखते हो ये मुझे अच्छा नहीं लगता ये मेरे इर्शा नहीं मेरा स्वाब इमान है नरसे मारे टी मेरा भी दिन आएगा नरसे मारे टी उस दिन सर चुका कर तुम उससे किशमा मांगोगे और मैं सर उठा कर तुम्हें किशमा कर दोगा इस मिट्टी में वीरता है ये वीरता तुम में भी है और मुझ में भी अपनी ये वीरता दुश्मनी पर नहीं अपने देश पर खर्च करो उसके बाद में तुम्हारे आगे सर चुखा भी सकता हूँ और वक्त आने पर तुम्हारे लिए सर कटा हूँ भी सकता हूँ क्यों रे तेरा नरसिमा रेटी अंग्रिजों के खिलाफ पगावत करेगा हमारे मना करने के बावजूद वो ये महुत सब करवा रहा है हम ये और बरदाश्ट नहीं करेंगे पतराश चिठी लिख दिये मैंने अब वो लोग देख लेंगे उसे वह ख़बर पहुचाने के लिए तो किया असली महुत सब तो अब शुरू होगा हम जानते हैं लक्ष्मी जी लोगों के हित के लिए क्या आप अपनी कला को नए अंदाज में प्रसुत नहीं कर सकती हैं यह लक्ष्मी सिर्फ देवताओं के लिए लाचती हैं उन्हीं के लिए गाती हैं आम मनुश्यों के लिए नहीं भगवान भी तो इंसान के लिए ही है ना लोगों को जगाने के लिए अपनी कला को थोड़ा सा बदल लीजे फिर देखिये कितना निखार आजाएगा क्या हुआ अभी वे उनके बारे में सूच रही है पता नहीं डरती हूं मैं तहीं उनकी बातों में खुणना जाओं क्या है दो और दो जो और पार दो फिर दो आसे से इसे आ टाखने हैं आपज आप आप आब आप और रखाई कर दो आपने हैं परोड़ कर दो आपको जाता हम ंपके ए highest एक और एक री द हमारा जड़े सुप भराद होो यहनद जिवत भी। किसे यह तार भूक ठलब कि है कौन है मोनीच इस ने किया है ये मैंने लगाई आग मैंने लगाई इस जिस घर में तुम दीब चलाती थी उसी घर को तुमने जला दिया तो और क्या करती कभी हम राजाओं की तरह हैते थे अंग्रेज आय और इस भूमी को दरित्र कर दिया उसमें दो साल हो गए हमें सुखे की मार्सेते, किसी दर आपने आदिया दूरी फसल हो गई, वो भी अंग्रेस लगान के तौर पर उठा ले गए, अब तक तो मैं किसी दर आप बच्चों का पेट पाती रही, लेकिन मेरा बेटा जोरी पे उतर आया है, इससे बड़ी शर्म की बात और क्या हो सकती है, जो हाथ देनी के लिए उठेते, उठेते, उठी को चोरी करता, वा नहीं देखते की मैं, मैंने सुचा आप मान के जीवन से सर्मान की बहुत अच्छी है, क्या हो बेटा, तुम्हें बूख लगी थी? मा हमें खिला दी और खुद भूखी रहती, मैंने पडोशी के गर में खाना देखा, तो मा के लिए ले आया, क्या है ये पाप है? क्या है, क्या है, क्या है, बड़े बेहिया, ये आला वाडा और नौसम के लिए के गवदामों का अनाज पहलगाडियों में भर के लिए आई, आज से रेनारों के इस धर्दी पर कोई भूखा नहीं सोएगा, बांट दीजिये सब में, जैसा तुम कहाओ, चोरी करना पाप होता है, बेटा, चोरी मतलब, जो चीज हमारी नहीं, उसे हाथ लगाना चोरी है, और हमारी हो तो, तो वो हमारा हक है, उसे नहीं छोड़ना चाहिए, रेट्डी जी, आपने मुझे बुलवाया, मैंने इस महिने की पेंशन भेज़ दी है, रागवाचारी, जब तक अच्छी फसल होती रही, ये लोग तुमें इस समय पर लगान दे रहे थे या नहीं? बिल्कुल दे रहे थे, दे रहे थे सरकार, तो जाकर अपने मालिकों से कह दो, सूखे में लगान नहीं मिलेगा, क्या कहा? ये कहा के अगले साल भी लगान नहीं मिलेगा, म, म, मैं समझा नहीं, ना माने तो, हम उनकी हट्डियों का हल बना कर अपने खेट जो देगे, और दुग न लगा चुखा देगे, आफ अने दो, मुझे उसी दिन का इंतजार, समझे, जब तक सूखा पड़ा है, अंद्रेजों को लगान देने की कोई जरूरत नहीं है, ये गाडियां नरसिम्हा रेड़ी को वापस भेज दो, हमारे गोदाम से आनाज निकाल कर प्रजा म मैं अपने लोगों को नरसिम्हा रेड़ी की तरहा अंग्रेजों को लगान देने के लिए मना नहीं कर सकता, मैं भी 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 नहीं कर सकता, वीरा रेटी, एक पालेगार दूसरे पालेगार के भीजिटे गुट में लाके में तखल ना देए चलिए पिता जी हमारी जागीर का फैसला हम खुद करेंगे हम रहेंगे नर्स मारडी के साथ चलिए आपना मदरासी प्रेशिदेंशी एक साल में जितना टेक्स परती है उसमें पूरा लंडन पंचेश साल तक बाइट के का सकता है वहां से शुरू से टेक्स एकटा करना मुश्किल रहा है सर रीजाम जी ने वो जमीर आपको स्वाप दिये अभी तो उससे तत्त मंदलम कहते हैं वहां अकसा सुखा पड़ता है लेकिन वो लोग किसी के आगे हाथ नहीं पहलाते हैं टेक्स तो हो देंगे लेकिन अपने बाने के शरूरत पड़ी तो उन सब को मार के टेक्स लेयाँ मार तो वो भी हमें सकते हैं कोमस मुन्रो के राइतवरी एक में उनके सारे पावर चीन लिया लेकिन लोग अपने पाले गारों पर जान देते हैं सच तो यह है सर आरे लोग भी उनसे डर के मारे कापते हैं तेल में वन सेंटम्स वो याला बाड़ा अनरसिम भड़ा वो उन सब के ताकत है सर तुमने उसे देखा है कभी? देखा तो नहीं लेकिन उसके वारे में कहानिया सुनी है तस बरास के उमर में कादम और चीता मार के अपने कंदे पर उठा लाया था यू इंडियन्स आर ओल ब्लाड़ी बार्बारियन्स माधवाया सुनी-सुनाए बातों पर परोसा कर लेते हो उसे अरिया को कलेक्टर नहीं बल्कि चाहिए एक हंटर को रहे राजा और काला उसका स्वेश इस बनारस सेल के लिए विक्टोरिया शिप छे महीने से वेट कर रहा है हमारे पास रंग नहीं है सरकार रंग हम थुम को देगा ये ब्या नहीं त्योहार है हिंदू मुसल्मानों की बीच प्रेम का त्योहर ये आओ अगर मुझे पता होता आप आरे तुम यहां कभी नहीं आती और मैं यहां सिर्फ इसलिए आया क्योंके तुम यहां आने वाली थी ताके अपने मन की बात बता सको मेरे मा बाबा बच्पन में ही गुजर गए थे मेरे अपने सब मुझ से दूर हो गए मैं जिस किसी को भी चाहती हूँ उसे खो देती हूँ हमेशा इसलिए मैं देवता की शरण में आ गए और अपनी कला से उनकी बूजा करने लगी मैंने देख रहें आपको बहुत महान लगती हैं आपको मेरे पास मत आहिए और आपको भी खो दोगी तुम मुझ से दूर भी चली जाओ फिर भी मेरा प्रेम तुमारे साथ है बोलो जैसे भाग मती के नाम पर ये भाग्य नगर बना है वैसे ही तुमारे लिए वीर वेंकट महालक्ष्मी के नाम का एक नया नगर वसादूंग बताओ लक्ष्मी बोलो लक्ष्मी नाम के आगे नर्सिम्मा जोड़ दीचे बस स्वामी स्वामी नोसम के लिए को खबर भेशती है नर्सिम्मा रेट्टी वहाँ भी नहीं है और आज का अर्थिक पुनिमा है उसे डीले पर डीपक चलाना है उसे याद तो होगा ना वो हर कार्थिक पुनिमा के दिन दिया जलाता आया है आज भी वही जलाएगा नर्सिम्मा रेट्टी को सब्ते बताने का सुनाया गया पल्याग्य के त्यारी कीजिए अबन्ना ये सब क्या हो रहा है? कोई यग्य होने वाला है गुरूजी भी आने प्रणाम गुरूदे पाय उश्मान प्रूद सीमा में अकाल भागा है वर्शा के लिए यग्य करना होगा चलो जैसी आपकी आपके द्यार होजा नर्सिमा जी मा ये वस्तर पहन लो ठीक है मा बोलना आप बोलिये ना मा कोवारे पुर्शों को तो यग्य नहीं करना चाहिए तो फिर मैं कैसे तुमारा विवा बच्पन में हो चुका है सिद्दमा के साथ हो चुका है नर्सिमा जैसा अकाला बड़ा है तुमारे बच्पन में भी बड़ा था जोतिश की अनुसार ये यग्य सर्फ तूम कर सकते थे पर इस्तिती कुछ ऐसी बन गई कि यग्य के लिए हम इसे धमा से तुमारा प्याह कराना पड़ा यग्य की खातिर हमने ये सब कर दो दिया फिर पता चला तुमारी कुंडली में दोश है तुम और तुमारी पतनी 24 वर्षों तक एक दूसरे को देख नहीं सकते थे वरना तुमारे प्राण संकट में आ जाते तो हमें तुम दोनों को अलग करना पड़ा दोबारा यग्य की घरी आते ही तुमारा दोश समप्त हो गया सिद्धमा के साथ तुमारा विवाख देवदाओं का निर्णा है जाओ आगे बोलो लोगों के अश्र मिटाने के लिए सिद्धमा के साथ यग्य करो जाओ आगे यण समय एाओ आगे यग्य करना देवदा के दिद्धमा का आगे इसमिया यग्य करना देवदाद के विए लुद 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 भंव कर दो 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 अपलादा नहां बादा? लक्ष्मी तुम अपने आपको विर्ति दंड क्यों दे रही हो अब रात तो मुझसे हुआ तुम मुझे दंड दो यह सब सहने की दाकत नहीं है मुझे यह मेरे साथ ही क्यों होता अमारे माता पिता तो ईश्वर चुनता है अपना सुआख तो मैं खुद चुन पाती लेकिन मुझसे यादिकार भी चीन लिया गया कम से कम मेरी मौत न मुझे चुनने दीछे रुको ईश्वर हर किसी को कला नहीं देता है और तुम्हारी कला तो लोगों में नई जागरिती पैदा कर सकती है यह कला ना तुम्हारे लिए है ना उस ईश्वर के लिए यह लोगों में नई प्रेड़ना जगाने के तुम्हें अपने प्राण देने का कोई अधिकार नहीं मर के जब हम इश्वर के पास जाएं तो हमें इस लाइक होना चाहिए कि उससे आखे मिला सके गर्फ से कह सके कि हम मरने से पहले जी भर कर जीए आखरी सांस तक जीए हर जीवन का एक प्रियोजन होना चाहिए बलकि हर मृत्यू एक नए जीवन का शुब आरम कुणा चाहिए जिस दिन अपने जीवन का लक्ष बालिया उसी दिन अपने मृत्यू का उदेश भी बालिया जा सबस्डें पहले जीए आख चाहिए म纏किन मृत्यो यह चाहिए जाग तो मुझे आपसे कुछ कहना है कह सकती हूं ये प्या आपकी इच्छा से नहीं हुआ है न बच्पन का प्या है इच्छा अनिच्छा का सवाली कहा होता है आपकी बात तो सही है पर मैंने तो बच्पन से सर्फ आप ही को चाहा है तुम्हें पता था कि हमारा ब्या हुआ है और क्या मुझे तो बच्पन से ही पता था बच्पन से लेके आज तक आप ही मेरे संसार हैं आपके लिए न जाने कितनों से लड़ीं यहां तक कि अपनी अम्मा से भी सब कहते थे कि अगर मैंने आपको देखा तो दोश लगेगा इसलिए आपसे कवें मिल नहीं पाई आप यह के नहीं करेंगे नीन खुलते ही पहले आपके बारे में पूझती थी आपकी वीरता भरी कहानिया सुनकर बहुत खुश होती थी हर रोज आप जिस मंदर चाती थे मैं भी वही चाती थी जैसे आप पूझा करते थे वैसे मैं भी पूझा करती थी उस दिन उत्जव में जैसे ही मैंने आपको आते हुई देखा मैं सरूवर की और चली गए मुझे डर था कि अगर आपको पानी में भी देख लिया तो आपको दोश लगी यह चौप इस साल मैंने कैसे गुजारे बुजारे सर्फ मैं ही जानते हूँ मुझे सिर्फ उस बल का इंदजार था जब आपको जी भर के देख सको या के के समय भी मैं आपको देखने पाए इस डर से के कहीं अब आपको देखे रोना पड़ो वहां लो देखते तो क्या कहते आप गए तो अब देख लो आपको जापको इस तो कि देख लो अब मारे चाफ तो देख लो को वहां जापको बड़ो अब दो देख लो कर भको दो कि दो आप मुझे एक वचन देंगे मैंने अपनी सारी सिंदगी सर्फाभी कुछ आए मैं आपको कभी नहीं रोकूंगी चाहे जैसे रहे लेकिन आप एक वचन दीजेंगी मुझे कभी नहीं चुपांगी स् 95 क क कॉयल कुछलासरकार स्वागड ये लाका बहुट जयादा पीसफू लगते लो सुमया शुब समक्राइनान तुम्हारे लिए अब तुम्हें फसल पर लगान देनी की कोई जरूरत नहीं है बस जमीन पर देना होगा अब से फसल पैदा हो या ना हो जितनी जमीन है उतना लगान देना ही होगा रहा सरकार, हम जो तो फ़सल कही लगान नहीं दिया जा रहा, ऐसे लिए अगर पैदावार ना हुई, तो कहां से देंगे लगाई? तो फिर कानून के मुताबक ये समीन हमारी, इन मजदूरों को इनकी मेहनत का जोपनता है देदो रगवाचार। हम मजदूर? सरकार, ये जमीन हमारी माँ है, माँ के बिना कैसे जिएंगे सरकार? कहां तक है तुम्हारे जमीन? उस पहाड़ी तक है सरकार, कुल पाँच गाओं। अपने जमीन को बचाने के लिए तुम कुछ भी कर सकता है। जान दे सकते हैं सरकार। लेकिन अगर तुम दोड़ सकता है, तोड़ो। जितने जमीन पर तुम दोड़ गए, वो जमीन तुम्हारी हुई। बट, हमारा घोड़ा भी तुम्हारे साथ में दोड़ेगा। अगर वो एक कदम भी तुम से आगे निकला, तो वहाँ से जमीन हमारी हो जाएगी। लेकिन अगर तुम हमारे घोड़े से आगे निकल गए, तो वहाँ से जमीन तुम्हारी। तुम्हें शर्ट मन्जूर है। तुम्हें झार टुम्हें कभी कर्सेश्टर तुम्हें वतनों वित्रश्टर ड्हें तुम्हें कर्सेया। छुम्हें कर्सक्राव ह। थ cucumbers यह चीजए bend successes यह वित्स पर सवीक्षश्टर ठीकित है। सるड़े पापकाय में पीज। कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो चुछ है हुआ हुआ है हुआ है हाँ है हिलो गिरपडा हो गया कल्या गई मैस पाने में सरकार, लगता है अपना गोडा मैसोर से पहले नहीं रुके जा रॉन यूप अपना वोडसी वाले अपना वोडसी नहीं नहीं रॉन यूप उठो सो बाया, ये लो, आराम से, लो रिड्टी जी, आपने बोला लगा नहीं देना, लेकिन जैक्सन सर बोलते हैं, आप तो पालेगार है ही नहीं यानि, नोसम का आपको गोग लेना, नए डलहोजी लॉक के मताबिक लैर कानूनी है, तो आप इस जमीन के कानूनी वारिस नहीं हुए मेरी विरासत पे सवार उठाने वाला तू होता को नहीं ए दाना विलायत गए थे तो उनसे तू पेदा हुआ था या तिरा भाभ तू मेरा भाई देर, बेटा है, नाबाद है, वेखो तू शाठा, इनकी तरह दो भी मजदूर है, लगान नहीं दिया तो सजा जरूर मेलेगी, होराइब से क्यों दे तुझे हम लगान, आप, बादल तो लगान नहीं माँते, भिट्टी भी नहीं माँती, फसल भी नहीं माँती, तो तू कॉल होता है, लगान भादला सबीं से लेकर फसल तक सब हमारा है वसीना हमारा है खेत हमारे है बीच हमारा है पानी हमारा है खेत भर्ती हमारी है इसका आनाच हमारा है तो फिर हम तुझे लगाण त्यू Website अम इस धर्दी की संतान है, इस मिठ्थी पर हक हमारा है, तो पहर हम कुझे लगान क्यों दे? भईया, सरका, इस भूमी पर हल किसने चलाएं? उसने चलाएं! तो इसकी पैदावार पर किसका हक है? सरकार, रुप जाएं, जरब भीर तो देखिए, देखिए चारों तरफ, यह समय ठीक नहीं है, चलिए, प्लीज कम अपना सर जुका, जुका! अब जाएं, और ध्यान रहे, सर उठाने की गलती हर्गिस मत करना, अब सीने लंडन में ही सर उठाना, वरना बच्ताएगा, यहाद दुबारा कदम रखा, तो सर काट तुगा, चलिए! सरकार, गोड़े ने क्या किया है? नर्सेमर रेड़ी ने इसके दिल में डर भार दिया है, जब भी हम इस पर बैठता है, यह हमें उस डर की याद दिलाता है. इस नर्सेमर रेड़ी को मारने के लिए, मद्रास से पठाले और बुलवालें सरकार. मद्रास की ताकत हमारे दम से है, मारना हमें नर्सेमर रेड़ी को नहीं. उन गोलामों में सर उठाती हुई बगावत को है. हम दिखाएगा उन्हें डर किसे कहते, फिर देखेंगे ताकत किस में है. उसका एरिया छोड़ दो. बाकी पूरे दत्तमंडलम से टैक्स की पसूँदे. मरते हुए सब ही लोकों की चीख है, उसके गाउं तक जानी चाहिए. इतनी दैशन भेरा दो, के उसकी हिम्मत ही डूच जाहे. अपरे! अपरे! व्हाय टालवा तो, केस का एरिया रियुच या बाझत है, एरियुल्तर्स की जाहे जाइए, पंहे। नहा पुँचे वाद्वा़ने ते गो लात किस में प्र एर द॥ प्राव हाद्ट्वाने झाल दूट्ट्क स seg चाह purity सुनाए तुमने लगान देने से मना किया है अपना लूटाओ एक मुठी धन भी हमारे हाथ से जाना नहीं चाहिए और वाउकता था मंदलों टैक्स सब रेडी है सब सिर्फ एक एरिया को छोड़कर पड़ाम मालिक बोलिए मालिक कल जंगम मलया जी बड़े पैमाने पर भूमी पूजन करने वाले है आकाल के कारण जिनकी शादियां रुप गए थी क्यों न वो भी संपन कर ले जरूर ये शुबामंत्रन आप मेरे बड़े भाई को दे दीजे जैसे आप की इच्छ जंगम मलया जी सरकार मैकल जगनात मंदिर अपनी पूजा करने जाऊँगा जी आप उसी समय अपनी भूमी पूजन का शुबारम कर सकते पेंशन हाँ ओँ देखो तो सही पेंशन लेने आया था मिल गई ना पेंशन? देख लिया ना? बोल दिया नरसिमा रेडी को हम उसे बालेगार नहीं मानते क्योंकि उसे तो गोट लिया गया था इस गोट्टे को समझ भेनी या कि पेंशन नहीं मिलेगी पूरा सिर्मून तो दुबारा यहाँ दिखाई नहीं देना चाहिए पहले भगवान को भोग लगाएंगे उसके बाद ही हम खा सकते हैं रूट लगी है मा अपने फसल की पहली कटाई देवी मा को और बढ़ करें प्रुप्रम्नेरं आपिस्नस्ट्राट्रं प्रुपतो पुकं प्रुद्यम् हम्नेजनं पत्रं प्रुद्युप्रुद्यम् नमांयां लगता इस बार फसल अच्छी हुई सोजा सरान आज गारी में डान दो सरकार सरकार दो साल बाद इंती अच्छी पैदावार हुई है हम ठोड़ा ठोड़ा करके लगान भर देंगे क्या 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 याद है आपने कहा था यह फसल हमारी है यह धर्ती भी हमारी है इतनी हिम्मद कहां से आगई पयंगे अगर हम छासटगाओं की पैदावार भी ले जाए तो एक साल का लगान रह जाएगा सरकार, सरकार पूरा अनाज आप ले गए तो हम लोग क्या खाएंगे इनको अमारा प्रिटिश रूल समझा हो रहा है को पचारे की सरकार, सब ध्यान से सुनो, प्रिटिश सरकार ने नया कानून पास किया आज से गाओं में जिसका भी व्या होगा, उसकी दुलहन पहले गोरिल साबों के साथ सोईगा इससे तुम्हारा ही फायदा है, इससे तुम्हारा काला नसल गोर हो जाएगा सबसे पहले हम इंदस दुलहनों के साथ सोईगा और क्यों रहे हो हमको सब एक साथ थोड़ी चाहिए रोज राद एक का भी है तुम सब गाओ वाले फैसला करो के कम किसको भेज़ना है और अपनी फसल वापस ले जाओ तुम लोग फसल दोगे या पर लड़किया अरे मूल क्यों रहो सरकार ने कहा है कि लड़कियों का लाप फसल से चुकाएंगे लड़कियां दो फसल ले जाओ सरकार उन तो हम खिर भी सहलेंगे पेज़सती नहीं सहबाएंगे सरकार अराच ले जाहिए सरकार आफ़कियों अराच ले जाहिए अराच ले जाहिए अफर ओल औरत के इज़त के वास्ते तुमने शयासत काओं की फसल कुर्बान कर दी यू बलॉड़ी बार्बारियस सोज़र्स, मूव दक्रूब सोज़र्स, मुझत दीं बस्रया, मस्रया, पापस रख दे, माफ करनो, सरकार, छोटा है, फिर से छोरी, मैंने छोरी ने, कीमा, ये हमारा है, ये लोग छोरी करके लेके जा रहे है, अगिर से नहीं बोलते, पापस रख दे, नहीं रखंगा, जुट प्रेंने सेम, मेंट झोड़ाद पाजिया, हुट जुट devू पाहुड़ा पुट प्रूछ अ़ची जुट फाद पम्या में पितम पम्या चूह सुआ एंग कर दो कर दो खज़ अपर दिए भार चाहाँ अच्छा कि अच्छार नग में दुवड़ाँ अच्छार लुगा दुभाँ अच्छार अच्छार बच्छार अच्छार अच्छार आपकुम। झार आधोसे, हम और अलकुन्टना में ही घाएगे क्ष्छार कर्काप उसे बोलो हमारा पाउं कोड़के पापी मांगे, उसके अपना खुलाब बनाकर जिद्धा छोड़ देगा, बना उससे भी ज़ी जला देगा दुखरे सामने अबना सकार तिंडोरा पिठवा दो, इस दफ्ता मंदम के काओं काओं कली-कली घर-घर में ये एलाम करवा दो, कल शाम से पहले उसके घर में घुशके उसका सर काटूगा, और रेनाडू का बच्चा-बच्चा ये अपनी आखों से देगेगा, इस लासूम की चली हुई मु दूली पर चड़े ये किसान साक्षी है, इन दुलहरों की आखों के आशू साक्षी है, ये बच्चारी डरसिम्मा रटियू से पृत्यू ड़त देगा कर दो कमारी मों कट तमाशा देखने आखे ये ये, है! जग्सन अमर है, आदो से! सिर्ग टन्याश कि बम्ते हमाल टुछ लिंग आप सिर्ण सिर्त अवाँ लिर अवाँ भुप लिर बम्ते अज़ लिंग व दोरी जोलो़ोजो जोरी व सेवाजआ खो सेवाप! सेवाप! अफ़े से पार गबाए लग मैं सक एक सब्सक्मार अधर भाचे सु टूह पारव एटिति अवस्द्ट है नहीं ठी आवर रहतार की लिदिए अवस्दक्ड़ बोला का गिंद लाव अवस्दक्ड़ अश डिस्प फिरे लाव लेगा अवस्दक्रा अवस्दक्राण है जब अ एक प्रच्रफ रही है और रडक को प्रच्छ घाँ गुट लुट्ट लुट टंद लुट है? खुग खुग ऋएु अलुट लुट लुट जानों एक ठल रच्रों अड़क असाएष़ लुट लुट कर दो जर जो एक झाया जाच सो एक झाया जो एक झाया हाई जो खई लाज फिस दार फिस दो एक पर फिस दो रच घड़ी भॹटिय जड़ हो वान। आजब्हें एपस दो करें विए दो आफ और दो हुआ है प्रढख मैं. राञочन स्ट advisor का जुप深फ 301 कि ए्याब्लेवेर कर्पूल करें प्यासεις कुंड राव रागह proxim मम, वर रायवेर प्रेख़गें कर तुर मुणर को प्रहुड़ाई ड़्साव पला करता है। सरकार, दक्ता मंडलम से लूटा हुआ पैसा ट्रेशरी में नहीं है, सिर्फ आट सो पांच रुपया दस आना और चार पैसा मिला है, सारा मद्रास जा रहा है, जाने दीजे सरकार, उस जैक्सन से मुक्ती मिल गई, इतना ही काफी है, काफी नहीं है, सिर्फ उसकी मौद काफी नहीं है, हमें हमारी संपता भी वापस जाएए, वो हमारा धन है, हमारा स्वाबिमान है, एक खास का दिन का भी हमारी समीन से नहीं जाना चाहिए, सोजर्स, अन दी अलर्ट, झालर्ट, भो उस जाना चाहिए, हमारा थेलिए, आएज़ते पूलिए, यहाँ झालर्ट, वो अो के अपन। फूर जो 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 राएंट माएँ अजूए अपन। का अपन। का अपन। का अपन। अपन। भगवान नर्स्यमा ने अवतार ले लिया है सरकार वाच जो कहानी आपको मन गरंद लगती थी वो आप साच होगा कभी हिरन ने कश्यप नाम का एक राक्षस हुआ करता था जो अपने आपको अमर मानता था उसे मारने के लिए भगवान नर्स्यमा खंबा चीर के प्रगाठ हुए उसके मृत्यों ना घर में हुई ना बाहर ना दिन में ना राज में ना धर्ति पर ना गाश में संघार हुआ उसका उसका अंजाम इतिहास में लिखा जाएगा उसका अंजाम इतिहास में लिखा जाएगा जिदा का शुमा का शुवासम हजे हम लोड नर्स्यमा का अफदान? लो, लेबल इम अड़कोई उसने सारे के सारे पिटिस सामराजय के खासाने लूट लिए वो देवता नहीं, एक ताखु है मैं इस नर्स्यमा रेडी को देखना चाहता हूँ एक छित्रकार से उसका छित्र बनवाओ जिसने उसे देखा हूँ यह लेटर लंडन पहुशने से पले मैं उसे मरा देखना चाहता हूँ सार, 57th Regiment, 300 soldiers, ready! सब तयार हो जाँ, नर्स्यमा रेडी के चार टुक्डे करना, तीन टुक्डे दत्ता मनलम के गाहों में फेग दो और जो था, उसका सर मेरे बास ले आना सुल्जर्स, एड्वार्स! मुझे भविष्य में युद्ध दिख रहा है और मुझे भविष्य में एक स्वतंत्र भारत दिख रहा है साहिरा इस धर्ती पर सारे युद्ध सत्ता के लिए हुए है स्वतंत्रता के लिए ये बना युद्ध है इस युद्ध को तुम्हे चीत रहा होगा इस युद्ध में चीत हमारी ही होगी लोगों के अंदर तुमने वही ज्वाला जगाई जो तुम्में है एक बच्चे में निर्भेता जगा कर उसे मुठी बंद करने की शक्ती थी तुम्हारा संकर्ष समाप्त हुआ अंग्रेजों की गर्दन काट कर तुमने असली युद्ध आरंब किया है कि तुम्हें विश्वास है कि पालेकर एकत्रित होंगी और सब लोग तुम्हारे साथ जाएंगे तुम चाहते हो कि तुम्हारे दिखाए रास्ते पर हम सब चलें हमने विद्रो नहीं किया इसका मतलब ये नहीं कि हम में हिम्मत नहीं अंग्रेजों से बगावत करके बड़े-बड़े महराजा मिट्टी में मिल गए तुम किसके दम पर लड़ोगे बताओ प्रजा प्रजा ही लड़ेगी ये युद्ध प्रजा युद्ध लड़ेगी मैं कुछ समझा नहीं राजा राजा से लड़ता है सैनिक सैनिक से लड़ता है कभी प्रजा को सरकार से लड़ते देखा है कभी सुना है जो सुना नहीं वो अब होगा हम चाहे तो कर सकते हैं अधिकार नहीं है तो क्या हुआ लोग अब भी हमें अपना नायक मानते हैं हम लड़ना शुरू करेंगे तो लोग अपने आप हमारे साथ खड़े हो जाएगे लोग इस लड़ाई को करांती में बदल देंगे करांती आंदोलन बन जाएगी और आंदोलन यूद रजा अगर साथ लड़ेगी तब जाकर इस धेश को स्वतंत्रता बिलेगे पहले हमें आने वाले संकट से बचने के बारे में सोचना चाहिए अलारणी हम सबने मिलके जो निर्णे लिया है वो अपने भाई को बता दीजिए भाई मेरे तुमने जो ख़जाना लूटा वो गाओं वालों में तो बाट दिया पर तुम्हारे कारण हम सब अंग्रेजों के दुश्मन बन गए इसलिए हम सबने मिलके एक निर्णे लिया है हम अंग्रेजों से बात करेंगे कि तुम पर कोई मुसीबत ना आए बस तुम्हें उनसे ये कहना है कि जो कुछ भी हुआ उसमें तुम्हारा कोई हाथ नहीं था और मेरे ख्याल से तुम्हें शमा मांगने जाए अंग्रेजों से एक शमा मांगने तुम्हारा शमा मांगने की बात की तो आपका सरकाट भूल जाओंगा आप मेरे बड़े भाई है शमा मांगने पर अपने भाई का सरकाट दोगे ये कोई बैलों की तौड नहीं है नरसे मारे डी बैलों की तौड नहीं है ये तीन सो तोपों और फिरंग्यों के साथ युद्ध है पर तुम्हारे साथ कोई नहीं या उपस्तित कोई भी तुम्हारा साथ नहीं देगा अंदर से मारे डी तुम अकेले क्या कर लोगे मैं लड़ोगा सा मेर लोगे ऐं अ हर आज कहा अपसाथ कर दो कि अच्ड़ को बाई जो रहा है कि अच्ड़ सुर्या रहा है कि अच्वार रहा है जानता था ये दिन जरूर आएगा, मैं तैयार हूँ इसके लिए अपना हल खुद चलाया, अपना अनाज खुद खाया फॉलाद का शरीर बनाया है, खोड़े की तरह दोर सकता हूँ और लड़ते हुए मरने से पहले कम से कम स्थाथ को पाज़ा आप आगे बढ़िये तरकार, मैं आपके साथ हूँ यह तरकार, मैं आपके से एक अरुद चटो कि अफचे मरने से अरुद तरकार, मैं आपके से लिए झाल झाल पाल झाल झाल पॉप्डव़ स्क्राव कर दो कर Uhh कि झाब रिहाद कर दो कि बम्रेव वीडका करे. नौरसिम्हेरते , this is Daniel of the 57th br Luego of the British company Mandira's Presidency . Come forward and show your- SURRENDER!!! यदिए आवारा 검ळ प्रपारों नहींद एिर को आपर को ऑे लुए है अफ़ी आपक, लुए हमा ए रोड़ी यूरी ए फुए है अएलै जे वहीं है। प्राइब। यह ए ए इए प्रुब खबाझ़ लुही है यूञदो यह उहा ए कि लुए इबुए वास्टो लसा सेलो कर्णा करें He's here to lick our boots Ha-ha-ha-ha-ha-ha-ha-ha-ha-ha Infantry, charge! रेनाडू के वीर योब बाद, ये युद अपने लिए नहीं लड़ो, अपने भाईयों के लिए, अपनी माओं के लिए, अपने बच्चों के लिए लड़ो, जाहे इतिहास हमें याद रखे या नहीं, लेकिन आज इतिहास हम से लिखा जाएगा। आम उनके लिए सिर्फ चालिस आम आपे जरूर हो सकते हैं, लेकिन इनी चालिस ने इतिहास इसका गवाँ होगा। यूद का मैदान तुमने नहीं देखा तो क्या, मत्यार उधा कर कभी नहीं लड़ा, तथो क्या छिकार करना तुम्हार लिय नया नइ नइ है, वेशी धर्टों को मारना तुम्हार लिय नया नइ है, चलो शिकार करें। हाँ कि अः तर्टीकिस के एके ये योध दो किसा हाँ किहा किसी होडिए साइ रा ये किसा उल्जे में जाले। लॉफिर कि पान जॉट अजलतरी ताइ, पॉट्ट! कि अच्छा करना जगर्नाथ कि अच्छा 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 खेगे के रिजे रेस के लाइब नेड़े! अवज राओ! में रुज अवज अवज राओ! अवज राओ! इप सकते हैं! पर टाप। वाओ, आड़ि थाय थे। सिद्वा, आपस थोड़े हमत और बेटा करें लड़े हैं यड़ो अपोछ। सिटड़! तुम्हंग इन अगुष्ण जिए जिए यह जए जए जखफे ऑसी हम उता सुम्हां सुम्हां पीजोल सुबीन कर दो कर दो कर दो दो प्राओा कर दो कर दो ऐख साथ नहीं दिया तुम अकेले डटे रहे उसी बल तुमने मुझे चीत लिया वही तीन सौ फिरंगी तुमसे डर गए और जिस बल मेरी मदद मांगने हागए उसी बल तुमने उनहीं भी चीत लिया और मैं तुम्हारे इसी चीत को अपनी आखों से देखने आया हूँ साइरा नरसिम्हा रेटी तुम मुझे पसंद आए अब कुराजु पर तुम मुझे पसंद नहीं हो जो कुछ मैं करना चाहता था तुमने मुझसे पहले कर दिखाया जहां पर मैं रुका वहां तुम आगे बढ़ गए इसलिए तुम मुझे बिलकुल पसंद नहीं हो एक दिन इस सांदोलन में तुम से आगे निकल जाओंगा और मैं खुशी से तुम्हें जाने कूँगा साहरा सही साहरा तुम्हारा बीटा स्वाथ अंतरता के लिए लड़ने वाला कभी मरता नहीं सुबैया मेरे बेटे का नाम होगा सुबैया उसका सर बस आरा है सरकार उसे एक सर के लिए इतने सारे कितिकियों मंड़ा रहे है अ अ एक संदेश भी बेज़ाए सरकार जो हराम के जने रोटिया देने वालों के हाथ काट देते हैं उनके लिए चिठी नहीं चेता एक आदमी को मारा तो मुझे डाकू के दिया अब की बार तीन सो को मारा है तो समझ जा ये एक आंदोलन है सुटन्तरता के लिए जन जन का आंदोलन आज के बाद जहाजों में भरके हमारे सफेद का पास विलायत नहीं जाएंगे तुम्हारी सफेद चमणिया जाएंगे अपनी भारत भूमी पर खड़ा मैं तुम्हें साफधान करता हूं मेरा देश छोड़कर चले जा वरना युद्ध होगा तुम्हारा शुपचिन तक मच्चारी नर्सिम्हा रेडी ।सक्षाब्स अजिए तुम्हारा ​मंगे य्थ व canvas board उस्थम्हारी प्रटेक जुक्ट अएंगे जब जबέρ जुपकर अगए युजए वर्टल कुछ नहीं लिखा इसमें हमारे सामने खुद आके हमें चितावनी देके चला गया यह दुश्रू कर गया है सरकार मैं खुश हूँ कि आप लोग हमारे साथ चुड़ गए अब हमारा विद्रो जन जन का अंदोलन बन जाएगा अब आगे क्या करना है हम अगर अपने किलों से लड़ते रहे तो इसे पालेगारों का यूद कहा जाएगा लोगों के साथ रहकर लड़ेंगे तो ही यह जन अंदोलन बनेगा हम प्रजा के साथ ही रहे अब हम अब हम आज तक मैंने तुमसे कभी कुछ मांगा है कभी नहीं यहां क्या कहरें क्या आज तुम मुझे एक वचन दोगी क्या तुम मेरी तरह लड़ सकती हो मेरी जीवन संगनी तो तुम होई लेकिन क्या तुम मेरी संगर संगनी बन सकती हो मतलब आप यूद करेंगे अंग्रीसों से और मैं जीवन का ही यूद मेना आपके लड़ने के लिए तैयार रहू मैं लड़ोंगी आपकी महा और बेटे दोनों का ख्याल रखोगी अकाल मिटाने के लिए हमारा मिलन हुआ था और आज देश के लिए हमें अलगोना होगा मेरे स्वाभिमान और संगर्श के लिए तुम बच्पन से बलिदान देती आ रही हो इस जनम के लिए क्या तो मुझे शमा वेपा होगी यह क्या रहे है ऐसे बात मत कीजिए सब कहते हैं आपका प्यार कोई और है और मैं भी चांती हूँ कि यह सच है लेकिन मैं आपको रोकूंगी नहीं यह धर्दी और यह लोग इंको आपकी ज़रूरत है ना छोड़ने का वचन दिया था ना आपने आपके वचन को कभी तूटने नहीं दोगी आज मैं आपको आजाद कर रहे हूँ निश्चिंदों कर लड़िये उनको मिसाल देने के लिए उन्होंने सारे रिष्टे इत्याग दिये मेरे साथ चलिए अलसबा से पहले आपको कोता कोटा छोड़ने का आदेश है सारकार की तरफ से में आखरी वार पूछ रहा हूँ वो अढर से मारे डिक कहा है पता दो हमारे दिल में रहते हैं वो हाँ मारे दिल है वो shoot them hunt him कितने लोग हैं उसके साथ यही कोई सौदोस होंगे साइरा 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 हुआ सौदोस है कि जुदोस हुआ हम आंदोलन से कभी चल नहीं करेगे नहीं कभी से खुड़ेगे जब तक भारत मांपों कुई यूरागी वर बगरता के संग्राम में इस अग्राम में चितने भार्ण लेंपढ़ेंगे लेंगे बखिने प्रोब लेडिके! है साप्साब! है साप्साब! पाइसाब? पाइसाब? कर दो कर दो कि अंपरी से प्रीजा है कि कि अपर अप्रेश प्रेश है उन्हें कैसे पता कि अमने उजे उजे बलाभा खिले में चुपाया थे नर्सिमा सोलो भायास एको लो गई वो लालच में पढ़ लेते हैं अट जाओ सौनिस बजीद पर में खशमा कर दो भूल खशमा की चाती है विश्वास खात नहीं ए तुने के बल भाई से नहीं बल की आंदोलन से चल किया बड़ी मा आप जैसी माता से जनम लेकर भी इसने अकशम में अपराद किया है इसे क्या सजा देनी है ये आप पे देदी मेरी खातिरे से शमा कर दो जार महने से हम उसे जंगलों में दून रहे हैं पर उसका कोई पता ने चला उसे जिन्दा पकड़वाने वाले को पाच हजार का इनाम दिया जाएगा थे इरान उस्टिमारेटे थे इरान मैं जानता हूं वो कहा है कितना दोगे अभी और कितना दूर चलना पड़ेगा बस आगे पैसा तो पूरा बिलेगा जितना बोला था उससे ज्यादा ही मिलेगा चलो प्रूर लुड़ेगा जाएगा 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 वे आपके लिए इदर आया था और यापके सर पर लगे इनाम के लिए द्रोगी दे दिया इनाम मैंने इसे तुम हो कौन राज पांडी कहां से आयो तुम वीरों को जन्ने वाली तमिल भूमी से लेगन यहां क्यों आयो आप छे महीनों से गोरों के साथ अकेले लड़ रहे इसलिए आपका साथ देने चला आए मुझे रख लीजिए लक्षमन की तरह हमेशा साथ में रहूंगा चाहे वीरता में हो या वीर गती में लड़ा तुम तमिल हो और हम तेलगू लोग साथ कैसे लड़ेंगे भारत मां हम दोनों की माँ है तो यह मेरे भाई हुए कुछ भी हो सकता है हम लड़ लेंगे भरोसा रखे नरसिमा रेड़ी के बारे में कैसे जानते हो नरसिमा रेड़ी गो सब लोग जानते हूं गाओ गाओं में इनकी बहादुरी के गेत काये जाते हैं भया आपका नाम जन सकती हो norई लक्षमी आपने तो आंदोलन में नए प्रांट भूबदी उनके बारे में ऐसे गाया जैसे आप उने जानती है मैं भी तो इसी का इसा हूँ और वैसे भी उनके बारे में कौन नहीं जानता शमा करना आपकी अनुमति के बिदा आपके साथ गाने लगी सिफ साथ गाना काफी नहीं है युद्ध में अपना कोई वीर भेजिये मैंने तो युद्ध के नायक को भेजा मैं उनकी पत्नी हो क्या वो भी यहाँ मैं उनके लिए बाधा नहीं बनना चाहती थी इसलिए उन्हें आजाद कर दिया उनके बिना जीना आपको मुश्किल नहीं लगता वो मुझे जीवन भर का प्यार पहले ही दे चुके है सहीगा मुझे भी आपका बीटा या मैं नहीं बीटा नहीं रोते लहीं आँ बीटा किसे क्या देना चाहें भकवान सब जानता है आपको परिवार का भार दिया और मुझे आंदोरन को लोकों तक ले जाने का सहीगा क्या हुआ आज से ये रेनाडू की भूमी स्वातंत्र है अपनी मात्र भूमी से एक एक अंग्रेज को खदर दूमा पता दो अपने लंडन के आकाओं को मैं रेनाडू का नया महाराज हूँ पता दो कि अगर मेरी धरती पर पाउ रखना है तो उन्हें मुझे लगान देना होगा अब तो मंग्रेजों की नडाई पुलाबों से नहीं स्वासंत्र भारत वासियों से है इसे पहले की लंडन तक बात पहुचे इसे रोकना ही पड़ेगा ये हम कैसे करेंगे मा, आप सब अचानक या? हमें लगा कोई अन्होनी होने वाली है नरसिमा पूरे परिवार को तुम्हारी चिंता हो रही थी इसलिए हम तुमें देखने चले आए तरने की कोई बात नहीं है मा जैसे पलके आँखों की सुरक्षा करती है वैसे ही इसे ना मिन मेरे लिए प्राण देने वाले वीरा रिटी जैसे मित्र है कोई अन्होनी नहीं होगी आप चिंता ना करें इसे राजा बनाने के लिए मैंने इसका साथ नहीं दिया था रहनाडू का राजय एक ही हो सकता है और वो हूँ मैं आउकुराजू मैंने तो सोचा था आउकुराजू मर गया आज पता चला वो जिन्दा है मुझ से हाथ मिला लो दोनों मिलकर राज करेंगे कैसे नर्सिमा रिटी और उसके परिवार को मिटा कर कोकरेन का दस्तखत किया हुआ राजी नाम आएगे हम इस विद्रोह को दबा पाए तो रेनाडू के दो हिस्से होगे पुद्दर का राजा मैं और दक्षन के राजा तुम बनोगे पर हम दोनों काफी है हम जैसे कई और लोग हैं सेना में बस तुम जैसा एक साथ ही चाहिए तो बताओ कब करें आज रात को जो भी करना है आज रात को ही करना होगा बसे रेटी आज रात को आदी रात को जब सब सू रहे होंगे मैं के लेके द्वार खोल दूँगा मेरे आद में अंदर आ जाएंगे नरसे मारेटी सबसे आखरी वाले कमरे में सोता है सब अपने कमरे में सो रहे होंगे तब मैं अंदर से दर्वाजा खोल दूँगा पूरब वाले कमरे में उसका अंगरक्षक राजा पांडी सो रहा होगा उसे मैं मारूंगा दोके अपने बास अपने राजा को दोखा देगा मैं अपने राजा को कभी दोखा नहीं दूगा दुश्मनों से लड़ने से पहले आस्तीन के सांप को पैचानना जरूरी है तुमारे चल के कारण हमारे कई साथी मारे गए उसी वक्त मार देना चाहिए था तुमें लेकिन तुमारे जहरीले एरादों में और कौन कौन शामिल है ये जानने के लिए मैंने ये खेल कहला अब खेल खातु है सीने में नहीं वो तो वीर की मौत होती है ये पापी सौगंद खाकर मुकर गया है ये दलवार इसकी गर्दन में गुसा दो अब पर आजो शमा मांगने वाले का मर जाना है पैतर है बसे रेटी शाप्राश नर्सिंप नायक हो तो तुम जैसा एक एक द्रोही को ठोन के मारती है एक द्रोही अब भी बागी है वीरा रेटी इंड ये वीरा रेटी वीरा वीरा भी वीरा रेटी जब तक डर और लालच है ऐसे दोग मुकावट बनते रहेंगे मैं तो इसे वही मारने वाला था लेकिन फिर मुझे तुम्हारा ख्याल आया इसे क्या दंड देना है ये तुम सोचो मृत्यू दंड विश्वासगाती की सजाय चाहिए वो मेरा बेटा ही क्यों न हो तुम से नहीं होगा पुछ पे चोड़ दो हादम कर दो इसे ये लुझे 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 लक्षमे लक्षमे ये ही है सरकार गाओं गाओं घूम के लोगों को भड़काती है आजादी के गीत काती है नचनिया है तलवार यूद जीट सकती है लिकिन कला यूद छेट सकती है ये नरसिमा रेडी से खतरनाक है सरकार ये नरसिमा रेडी की प्रेमी का है तो जैस ये लोगों को अपनी कला से भड़का रही है आज हमारी भी आग भड़काएगी बिना कब कम से कम मैं अपने आखें तो सेंख लूँ ये शरीज तिर्फ नरसिमा रेडी के लिए है कोई और इसे छूने की जुर्रत नहीं कर सकता हूं क्या लगता है नरसिमा रेडी तुझे बचाने आएगा सरा अपने चारों तरफ तो देख बारूत से भरे ये हजारों पक से युद्ध के लिए नहीं और सुंगोर नहीं तत्मंडलम में कोई सवेरे का सूरज नहीं देखेगा तेरा नरसिमा रेडी भी नहीं कोई रास्ता नहीं है तेरे पास चल नाज नाज हर जीवन का महत्र होना चाहिए हर मृत्यू एक नए जीवन का शुभाराम होना चाहिए जिस दिन अपने जीवन का लक्ष पा लिया उस दिन अपने मृत्यू का उद्धेश भी पा लिए ज़िए है रही झख फीवन मां उनलाइ backl von अपियत वा outta 10 मृत्ख थीवन झाल पर मृत्खें कर अच्तो तो लध् मृत्र कर दो कर दोब गो तो पढ़ दो ताही Son खिर बताब सुआ है झाल कर दो दोगे करें। जजमान, बृतक का नाम बताईए? लक्ष्मी लक्ष्मी नर्समारेटी एक औरत ने सुईसाइड ब्लास करके हमारे दिन सो सिपाईयों का उड़ा दिया दो हसार लोक इस एक आदमी के साथ क्यों खड़े है? वोट इस हापनिग फ्रीडम फाइट वो समझता है कुछ चूहों के साथ मिलकर वो जनान दोलन शेर देगा हमारे खिलाफ कैसा जनान दोलन? बाई लॉड शेरों की सेना से डर्नी की जुरृत नहीं अगर उसका नायक चूहा हो लेकिं चूहों की सेना का नायक शेर हो तो डर्ने की बात है वो हर चूहे को शेर बना देगा इस वीर तिलक से तुम्हें भारत मा के माथे पर आजादी का सिंदूर लगाना है युद्ध का ऐलान करो, उसे समझोते के लिए बनाओ, अगर वो मना करें तो उसे माद डालो जाओ पिटा, रण भूमी में विजए हो आढ़ में का सिंदूर लगास आढ़ भारत माके वीर बेटो! बात्र भूमी का रिड़ चुकाने का समय आगया है! अपने रक्ट से आज, हमारे इस पावनदेश को हमेशा के लिए आसाद को! शेक्षेया! शेक्षेया! कर रेक्षेया! ये वाले मा प्लिए मैं प्लिए प्लिए रदस्तुर्णा अच्ट करे कीुछ सुष्ट! व्लिए प्लिए अंप्ल धन्यारिए! कार्ण कर एभ सुछ ये मिम दार लिए चार्ण जार्ण कार्ण कि दूए कि अचतable कि अर लो कि हृपध उन कर दो हृप उन लखी, पा हृप ही?' अर फटाइ mínimo ज इंसी बालोचको और वारो एंच Mexicanter सबственMON तो चालोचक तर षांट सबस्क्षकर तर दट एड्र Ó Points के लिफ कर दो कि गप में अन्ध थहा हाँ बाइब साली! कि अ करें नह चुपोंख़गा औराे दोन प्र rains प्रोदॉफप झाहMIN छब राओगा अूपट राखू फिस नह करें के का फट अट के इस हो सहते है सबस्टेल आपको कि अोसे थे लोगा आपको कि आम रे लोगा नहीं कि अखको कि अवरी पानी ते कि अश्चारी विती नहीं जा रहाओ विलहाओ अपको कि अवरी है कर दो मैं! अाह प्रपकिश बेखर अच्छ अरॉब है कर दो confused लोग्पन MORGES helps कर दो वे लिए लोरो लुकर्णाल कालम थाल, लुकर्साम अव। दोम्रेश्सित अट्सक्राण झाम थाल 10.000 और अवर मैं ताइट वे प्रिक्राणों की ये जजए हाद्साम अफवा पहला दो कि वो मर गया नरसिमा रेड़ी जर्फ एक नाम नहीं आजादी का प्रतीक है उसने हमारा एक आदमी मारा चालीस लोग उसके साथ को लिये उसने हमारे तीन सो लोग मारे चार हजार उसके साथ आगे अगर इस देश के लोगों को पता चल गया कि उसने हमारे तस हजार आदमी मार दिये वो चार हजार लाखों में बदल जाएंगे और लाखों करोड़ों में इस देश के लोग विद्रोग कर देंगे अभी यहां के लोगों में बहुत स्यादा गुसा है अपने लीडर की मौत की खबर सुनेंगे तो उनका गुसा दब जाएगा और उनका जोश भी मर जाएगा तो उसके लोगों तक उसकी मौत की खबर पहुंचाओ उसकी जीत की नहीं और आगे क्या करना है? मैं तुम्हें बात में बता हूँ सुख मिस्टर वीर रेड़ी तुम मेरे शत्रू हो और मैं तुम्हारा सुना मैंने तुम्हारे बारे में तुम्हारे साथ बहुत बुरा हुआ सुनकर तरस आया सुना तुम्हारा एक बेटा था जिससे तुम बहुत प्यार करती थे और उस बेटे को नरसिमा रेटी ने मार दिया उसने विश्वास खाद किया, इसे लिए नरसिमा रेटी ने मार दिया उसे तो फेर उसी विश्वास खाद के लिए उसने अपने भाई को क्यों छोड़ दिया क्या इंसाफ सब के लिए एक नहीं होना चाहिए इनजस्टिस, ब्लादी ब्लॉड रिलेशन्स, हमेशा नाइनसाफी की वज़े बनते हैं मेरा तो खुम खौल रहा है, पता नहीं तुम इतने शाथ कैसे हो वीर रेटी मैं यहाँ पर तुम्हारा फाइदा उठाने नहीं आया हूँ पराण के खोल कर देखो कौन तुम्हारा फाइदा उठा रहे है सोच के देखो वीर रेटी स्वामी, युद्ध में क्या हुआ कोई ठीक से बता नहीं पा रहा मैंने सुना मेरा बेटा शहीद हो गया है मुझे बहुत डर लग रहा है आज कार्थिक पूर्णिमा है जरना टीले पर दिया जलेगा कहां जा रहे हो लग स्वामा? अज कार्थिक पूर्णिमा की रात है तीले पर दीव जलने जाना ही होगा मुझे क्या तुम्हारा जाना इतना जरूरी है? फिर अंगी पहले ही अफ़ा भेला रहे हैं कि तुम मर चुके हो आज हजारों लोगों की आखे ठीले की और बड़ी आशा से देख रही होगी और उन्हें ये दिखना चाहिए कि हम युद्ध जीत रहे हैं और हमारा अंदूलन जिन्दा है अभी तुम जरूरी हो वो दीप नहीं नहीं वो विश्वास जरूरी है जो लोगोंने हमें दिखा है आज उस दीपक का चलना जरूरी है मुझे लग रहा है कोई अन्होनी होने वाली है इंदर से मारेटी अड़ से मारेटी विल्कुल सही कह रहे है विश्वास नहीं मरना चाहिए कोई अन्होनी नहीं होगी मुझ में भ्रोसा रखो कोई लोगो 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 बढएचव है लेस्प aynı तेसं हा लो है लेस तौर्ण लाओं होさ ल्मन से दवा? कैसे हैं? सिद्वा, सिद्वा, कैसी हो तुम? ठीक तो है, ना? हाँ, लेकिन इस समय तुम यहां क्या कर देए? मुझे बता था आपको कुछ नहीं होगा, मैं सिर्फ आमको देखने आई थी आपको कुछ हुआ तो नहीं ना? नहीं नहीं मैं जाती थी, आपको कुछ नहीं होगा लाँ मजी तो कितना प्यार है क्या हो? क्या हो अपको क्या हो? क्या हो आपको? आपकी तभी अपको अजया हो चिक रहाँ क्या हो ग्या? मेरा रेडी? क्या हो आपको? चक्कर क्यों हो आपको? इस समय तुम्हारा यार है ना ठीक नहीं है? दिको यहां से, जल्दिको आपको ऐसे छोड़के देए जाओ दीपक चलना नहीं चाहिए उसे संदा परो सबगे मेरा पीजे सिद्धमा यह रास्ता कोई नहीं जलना तुम इस गुफा से निकल जाओ मनी जल्दिकरो मुझे यही रहने दीजिए नहीं सिद्धमा उस दीप को जलाना ही होगा तुम्हे वी इस दीपको संबाल के जाओ संबाल के संबाल के के लियों गजा तुमी Müूल कर तुम यहीं लग इस बंख कर अलो किन लड़ झाल प्रावन या erum लुटीं, हम भीं किन लो पुटा, किन लुट संगि लुट, लुटीं किन लो औो'RE जातoria Thousands लोcket autका व लोस्यावी कर दो 550 पूरायो robi कि दाख दालुगोगेownik हैंweisenya है कि दिव में है ताई। कर दिव में忙cus लिए दुत some सबतू हैं मिलेगाऊ और सॉत कर दो निए फ görün mat देकिर के में 222 तुट कर दो लिए अ आथ कर दिसमने कि देफ मूथshrias प्रशी बेठा तुम सिंदा हो नहीं उन्हानमजन नहीं वारा बाबा तुम जानते हो ना बहुत फ्रेम करते हैं तुमसे तुमारे बाबा बहुत आशाएं लगा रखी हैं उन्हें तुमसे अगर तुम मर गए तो उनकी आत्मा मर जाएगी और मैं वीरा रिड्डी को ऐसे नहीं देख सकता जाओ और अपने पिता को फूरी तरह से मार दो जाओ अब रादी हो बाबा मार रादी तुमसे नहीं अंग्रेजों से छल करो देश भक्त कहलाओगे देश के लिए कुछ करके बाबा से बिलो वो फिर से जी उठेगे बाबा नर्सिमा रड़ी को नर्शिली दवा पिला के कोई नीच पकड़वाना चाहता है उन्हें बताना है कहा मिलेंगे वो बाबा बनीच वेह हूँ यह आपने क्या कर दिया दिए रेदी लगास्टार्ण थैं वो जो अलुटे गुटे अलुटे क्यं वो, अ राजा हम वो. लखालुटार्णूष्टार्ण। लगालुटार्ण। लगालुटार्ण। मिस्टर नरसिमह रेड़ी तुम्हारे साती गोसाई वेंकना अवकू राजू, पापा खान और तुम्हारे 112 सहयोग्यों को धंड स्वरू एक टापू पर भेजा जा रहा है अपने सारे अपराद सुईकार करो और शमा मांग लो अंग्रेज सरकार शायद रहम खाकर तुम्हारी सजा कम करते हैं शमा मांग, कभी नहीं अगर तुम्हारी कोई अंते में चाहो तो अभी इसी वक्त बताओ सेक्शन 2, Regulation 1, 1834 आक्ट के तहत जंता की मौझूदकी में इसे पासी पर लटका दो अज़र को अगर को आए एक्शन 2, Regulation 1, 1834 एंग श्याओज के बताव लगश पासी पासी बताव अज़र को अज़र को अज़र के लगए अज़र के अज़र के दो अज़र को अज़र शाए लगशन 2, 172, 1834 आक्ट के प्रिदों फटचा दो yearly पार क्वास्टल क्वास्टल करी फ़ल क्वास्टल क्वास्टब करे दो और लो कि अुट जूल जूल भूम। बंप बंद Kalau क्लिव मैंग कर। दो करेंस कर दहाँ का बाँ नन कर दो कर दो प्रिट्या में भी अपने मिद्र का साथ दे बादा तो अच्छा होता नर्सिमा रिदी जो जीट की कगार पर खड़े हैं और मौत से परे हैं प्रिद्या में पराजित नहीं कर सथा प्रिदी नहीं प्राजित नहीं होता The court of Flokstaria Dalat convicts the prisoner Majauri Narsimah Reddy on the counts of rebellion, murder and robbery and hence orders him to hang by the neck until death सर उठाओ आसू पोच कर और सीना तान कर गर्द से देखो मेरी और तुम्हारे सामने है स्वतंतृता इस देश में माताएं बच्चों को वीर गाधाएं गाकर सुना दी हैं इस देश में जो युद्धुएं महाकाव्य बन गए इस देश में जो खून बहा इतिहास बन गया हम वो है जिनोंने दुनिया को मोक्ष सिखाया अब हम सब को मुक्ती सिखाएंगे हमने बेखाफ जीना सिखाया अब आसाद मरना सिखाएंगे भारत की पवित्र भूमी से इन अंग्रेजों को खदेर कर दम लेना जो हमारी माओं की चातियों से दूच चुड़ाकर उंका सर काते थे इस धर्थी पर जिसने भी जनम लिया उसका सिर्फ एक परम लक्ष्य होना चाहिए जो भी युद्र में शहीद हो जाता है वो स्वेब युद्र बन जाता है आज से मैं भी युद्र हूँ जो राष्ट के वियावदी देता है वो स्वेब राष्ट बन जाता है आज से मैं राष्ट हूँ आग जब मुझे सूली पर चड़ा रहा जाएगा, उसका उत्साब बनाना, महापर्द बना देना इस दिक्तुर। यह जो हो रहा है, यह मेरी मृत्यु नहीं है, साथियों, जनम है। आज का दिन भारत की स्मत्रत दाका, जनम है, बारत माता की। भारत माता की। जनम है, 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 जनम है झालाओ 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 झॉ शुलेप्या और रहाद दोड़ाद, जैब भी आप अशनग, रहाद रहाद! युआ येएए युआर्णा रगुआ। कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो पाली मावारा छूल किरें नहीं एने दूँकर कुछ में भाला कुछर सबस्कान, मैं करते हैं। आसे म्त keekने हो नर्सिमा जिर्दा आयो नर्सिमा ग्षत अजिक लो लुःग करें आछे जिसरा उसे पयदा तुझे जड़ लिया एहरे कोन दे ऐक नया जढ़ जही पयदा होगा तर जढ़ा आना खाट होगा आश हो जढ़ जही जही तरॉर पुरा होगा नधिद्धिद्धिद्ध प्सरफ़ के सव沒關係 रूंगर के आश देुद्धिद्ध को नायक की मृत्यू से युद्ध का अंद होता है लेकिन तुम्हारी मृत्यू से ये युद्ध अरंग हुआ है ये थमेगानाई तम जीत का नर्समा इस युद्ध में नर्सिमा रेड़ी ने जान फूंकी थी हम इसे आगे बढ़ाएंगे यहां के हर युद्ध के हत्यार में नर्सिमा रेड़ी के प्राण बसे है क्या हम ये भूल जाएं जाभी नहीं भारत वासियों को जेतावनी के रूप में उयाला वाड़ा नर्सिमा रेड़ी के कटे हुए सर को खिले के मुख्य द्वार पर तीस साल तक लटकाया गया था परंत ये जेतावनी एक प्रेरणा बन गई और लाखों लोग आने वाले सौ सालों तक स्वतंत्र भारत की लड़ाई लगातार लड़ते रहे इन्ही के बलेदानों का नतीजा था कि भारत माता को 15 अगस्त 1947 को घुलामी की जंजीरों से मुक्ति मिली और हमने स्वतंत्रता की सांस भी आईए हम भारती अता का आदर करें और भारती होने पर गर्व करें